हेलो फ्रेंड, मैं हूँ स्नेहा snehasharmakitchen में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाऊँगी, pattagobhi cutlet, जो पत्ता गोभी से बनाकर तैयार करूँगी। तो इसके लिए ये एक बड़ा साइज़ का पत्ता गोभी ली हूँ। अभी मार्केट में बहुत सारे अच्छे अच्छे पत्ता गोभी आ रहे हैं, तो उसी से मैं आधा का यूज की हूँ। आधा पत्ता गोभी को काट ली हूँ, उससे बिल्कुल बारीक कट कर ली हूँ। उसके बाद एक बड़े साइज़ का प्याज ली हूँ, उसे लंबे स्लाइस में कट कर ली हूँ, बिल्कुल पतला पतला काटें। उसके बाद वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आप चाहें तो बारीक कटी हुई अदरक लहसुन भी डाल सकते हैं। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और वन टीस्पून खरा धनिया होता है उसको कूट कर ली हूँ, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा हमारी रेसिपी में। उसके बाद हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून ही धनिया पाउडर डाल दी हूँ। उसके बाद बेसन, आधी कप बेसन ली हूँ मैं, पर बेसन का यूज इस रेसिपी में थोड़ा कम करेंगे। तो बेसन डालने से पहले मैं एक चम्मच ये चावल का आटा है इसे डाल देंगे, इससे बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तो एक चम्मच चावल का आटा डाल दी हूँ। उसके बाद दो चम्मच बेसन डालेंगे पहले, और उसके बाद अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे। बेसन को ज़रूरत के हिसाब से डालेंगे। इस रेसिपी में मैं बेसन के अलावा और गेहूं के आटे का भी यूज की हूँ। अगर हम इसमें बेसन का यूज ज़्यादा करेंगे तो पकौड़े का टेस्ट आएगा, इसलिए इसमें मैं बेसन का यूज कम की हूँ और गेहूं के आटे का भी यूज की हूँ। तो पहले दो चम्मच बेसन डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। उसके बाद अब इसमें गेहूं का आटा डालेंगे। तो आधी कप ही गेहूं का आटा भी ली हूँ, लेकिन मैं इसमें से चार टेबल स्पून गेहूं के आटे का यूज की हूँ। तो मैं अभी ही चार टेबल स्पून गेहूं का आटा डाल दी हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक डाल दें स्वाद के अनुसार, मैं हाफ टी स्पून नमक डाल दी हूँ। नमक डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें पानी का भी यूज नहीं करेंगे। इस रेसिपी में बहुत ही कम पानी का यूज होगा, बस एक से दो चम्मच ही पानी का यूज करेंगे। तो पहले आटा डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर दी हूँ, पर अभी बाइंडिंग नहीं हो रही है, तो अब इसमें दो चम्मच और बेसन का यूज करूँगी। तो अब दो चम्मच बेसन डाल देती हूँ। तो इस रेसिपी में कुल चार चम्मच बेसन का यूज की हूँ और चार चम्मच ही गेहूँ के आटे का। तो आप चाहें तो बेसन से भी बना सकते हैं या फिर गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं या दोनों मिक्स करके बना सकते हैं। तो देखिए दो चम्मच और बेसन का यूज की हूँ और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें इसे हाथ, हाथों से ही अच्छे से मिक्स करेंगे, तभी ये अच्छे से मिक्स होगा। तो बेसन डालकर वहाँ पे दो चम्मच पानी का यूज की थी, दो चम्मच पानी डालकर अच्छे से इसको मिक्स कर ली हूँ। देखिए अब इससे बहुत ही अच्छे हमारे पत्ता गोभी के कटलेट बनेंगे। बिल्कुल देखिए अच्छा से इस तरह से थोड़ा सा पहले गोल कर ली हूँ, उसके बाद इस तरह से इसको हाथों से इसको शेप दे देंगे तो इस तरह से बड़ा टाइप का इसका शेप देंगे। तो ये कटलेट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप पत्ता गोभी के बड़े बोलें या कटलेट बोलें, कुछ भी बोल सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाना भी बहुत ही आसान है। तो सभी को इसी तरह से गोल गोल बनाकर तैयार कर लेती हूँ। तो इसी तरह से सभी को बना लेती हूँ। उसके बाद देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि इस रेसिपी में कितना बेसन और कितने गेहूँ के आटे का यूज़ की हूँ। तो आधी आधी कप ली थी, उसमें से आधा आधा भी बचा हुआ है। तो बस चार चार चम्मच ही दोनों का यूज़ की हूँ, चार चम्मच बेसन का और चार चम्मच गेहूँ के आटे का। उसके बाद सभी कटलेट को बनाकर तैयार कर ली हूँ। गैस पे एक पैन चढ़ा दी, उसमें रिफाइंड ऑयल डाल दी हूँ। उसके बाद इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। जब ये मीडियम गर्म हो जाएगा, इसे मीडियम फ्लेम पर ही इस रेसिपी को बनाएँगे। तो अच्छे से जब तेल गर्म हो गया, उसके बाद एक एक कटलेट को इस तरह से इसमें डालते जाएँगे। इसमें इस तरह से डाल करके उसके बाद इसको उलटते पलटते हुए अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको तल लेंगे। तो देखिए एक साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है तो अब इसे दूसरी साइड से पलट देती हूँ। दूसरी साइड भी पलट कर इसको अच्छे से ब्राउन कर लेंगे। तो इसी तरह से सभी को उलट पलट कर गोल्डन ब्राउन करके तैयार कर लेंगे। ये कटलेट बहुत ही जल्दी बन जाती है और घर के सामान से ही बनकर तैयार होती है। और अभी पत्ता गोभी का सीज़न है, बहुत ज़्यादा मार्केट में आ रही है तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। इसे चाय के साथ सर्व करें आप। शाम के नाश्ते में या सुबह मॉर्निंग में बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। तो देखिए अच्छे से दोनों साइड से ब्राउन हो गया है तो अब इसे निकाल लेती हूँ। बहुत ही टेस्टी पत्ता गोभी के कटलेट बनकर तैयार है। तो इसी तरह से सेकंड बैच भी और बनाकर तैयार कर लेती हूँ। फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो इसी तरह से इसे भी उलट पलट करके दोनों साइड से अच्छे से ब्राउन कर कर ली हूँ। तो इसे भी अब निकाल लेती हूँ, उसके बाद इसे सर्व करती हूँ। बहुत ही टेस्टी कटलेट बनकर तैयार है। तो इसे आप अपनी मनपसंद चटनी या सॉस के साथ सर्व करें। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब का बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.